Hello my dear friends, Anoop study zone में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती 2022 की वैकेंसी आपकी आ चुकी है। इस वैकेंसी में आपका notification निकल चुका है। इसमें कितने पद हैं, आवेदन की आपकी तिथि कब से कब तक है, आपने जो PET दिया था उसका आखिर क्या, क्यों उसका कोई भी eligibility क्राइटेरिया नहीं दिखाया गया, वो भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। इसमें किसको कितनी आरक्षण मिलने वाली है, आपके योग्यता क्या होनी चाहिए आप अगर इस फॉर्म का आवेदन करते हैं तो, परीक्षा शुल्क कितना रखा गया है, परीक्षा के बारे में पूरी डिटेल, कितने प्रश्न आएंगे, कितना पूर्णांक होगा, उसका सिलेबस क्या है, अवधि क्या है, ये सारी जानकारी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। यदि आपने PET एग्जाम दिया हुआ है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम लोग इस उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती में बात करते हैं टोटल पद कितने निकाले गए हैं। तो टोटल पद आपके आठ हज़ार पचासी पद निकाले गए हैं। कितने पद निकाले गए हैं? आठ हज़ार पचासी। अभी तक अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि लगभग लगभग दस हज़ार के आसपास पद आएंगे, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी ने आठ हज़ार पचासी पद निकाले हैं, जिसमें से आपका लगभग ट्वेंटी परसेंट आरक्षण है महिलाओं के लिए, तो ट्वेंटी परसेंट लगभग सोलह सौ के आसपास आपका महिलाओं के लिए ये सीट आरक्षित किया गया है। ठीक है, इसके बाद इसमें आपका आवेदन जो तिथि रखा गया है, आवेदन तिथि आवेदन तिथि जो है वो है आपका सात जनवरी से शुरू किया गया है। ठीक है, यह आपका सात जनवरी से शुरू करके अट्ठाईस जनवरी तक रखा गया है। ठीक है, सात जनवरी से लेकर के आप अट्ठाईस जनवरी तक यूपी ट्रिपल एस सी के वेबसाइट पर जा करके या फिर आप सरकारी रिजल्ट पर जा करके वहां से अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। ठीक है, वहां पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि वही लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं जिन्होंने PET का फॉर्म भरा था या जिन्होंने PET का एग्ज़ाम दिया हुआ है। जिन्होंने PET का एग्ज़ाम नहीं दिया हुआ है वो इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। आपको फॉर्म के लिए PET की आपकी डिटेल चाहिए, PET के डिटेल से आपका फ़ोटो है, सिग्नेचर है, थंब है, बाकी जो भी जानकारी है वो आप सभी कुछ वहाँ पे ऑटोमेटिक ले लेगा। आपके पास वहाँ एडिट का ऑप्शन होगा, अगर आपके पास कुछ भी चेंज हुआ है तो आप वहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दिया हुआ परीक्षा में कुल कितने प्रश्न आएंगे, तो परीक्षा में लगभग आपके कितने सौ प्रश्न आएंगे। सौ प्रश्न फिक्स है कि आएंगे। इसमें चार सेक्शन होने वाले हैं आपके। पहला आपका हो गया मैथ हो गया, दूसरा आपका हिंदी हो गया, दूसरा तीसरा आपका हो गया ग्राम समाज एवं ग्राम विकास हो गया, इसके बाद पांचवा चौथा हो गया आपका जीएस। ठीक है, जीके जीएस करंट अफेयर, इसमें साइंस और कंप्यूटर को भी इंक्लूड किया गया है। तो ये आपके चार सब्जेक्ट होने वाले हैं जिससे आपके कुल सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। आपका पेपर की अवधि होगी दो घंटे की। ठीक है, इसके बाद जो आपका परीक्षा शुल्क है तो परीक्षा शुल्क मात्र पच्चीस रुपये रखा गया है। परीक्षा शुल्क आपका मात्र पच्चीस रुपये रखा गया। ये पच्चीस रुपये आपके सभी कैंडिडेट्स के लिए, चाहे वो अदर स्टेट हैं, चाहे वो जनरल हैं, ओबीसी, एससी, एसटी, सबके लिए आपका फॉर्म फीस केवल और केवल ट्वेंटी फाइव रुपीज़ रखा गया है। आपको भी पता है इलेक्शन आने वाला है, तो हालांकि जो भी फैक्टर है आपका जो फॉर्म फीस रखा गया है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ ओनली। ठीक है, इसके बाद जो प्रश्न पत्र से संबंधित जानकारी है वो हमने आपको दे ही दिए हैं। इसमें आपके टोटल चार पोर्शन होने वाले हैं। चारों पोर्शन कौन कौन से हैं? पहला तो आपका हो गया मैथ हो गया, दूसरा आपका क्या हो गया GS हो गया, तीसरा आपका हिंदी हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका हो गया चौथा ग्राम समाज एवं ग्राम विकास। ये चारों सब्जेक्ट आपके पूछे जाएंगे, ठीक है। आपके टोटल 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क्स के भी होंगे। आपके पास अवधि कितनी है? 2 घंटे का आपको समय दिया जाएगा। 2 घंटे का भरपूर समय आपको इस परीक्षा में अभी तक इन्होंने दिया है, ठीक है। चलिए इसके बाद आप और जानकारी जान लीजिए। अब सबसे जो बड़ा सवाल है, कितने परसेंटाइल वाले होंगे एलिजिबल। अभी सबसे बड़ा जो कंफ्यूजन है इस notification का, इस notification में उन्होंने यह नहीं बताया है कि आपका कितने परसेंटाइल या PET में आपके, अगर आपने PET दिया हो तो उसमें परसेंटाइल और स्कोर दो, परसेंटाइल स्कोर और आपका मार्क्स दोनों दिया हुआ था, तो इन्होंने ये डिस्क्राइब नहीं किया गया है, ये उन्होंने डिस्क्राइब नहीं किया है। तो आप एक चीज़ याद रखिए कि जितने लोग भी फिफ्टी प्लस 50 प्लस अगर आपके मार्क्स हैं तो आप फॉर्म को बेझिझक भरिएगा, क्योंकि PET में लगभग आपके 18 लाख लोगों ने PET का एग्जाम दिया हुआ है। तो आप एक प्रयास करिएगा कि जो 50 से ऊपर मार्क्स आए हैं वो ज़रूर इस फॉर्म को फिल करें। अभी ये यूपी ट्रिपल एस सी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो 3 लाख, 4 लाख, 6 लाख कितने स्टूडेंट्स को वो लेखपाल एग्जाम में बैठने की अनुमति देते हैं, ठीक है। तो आप अपनी तरफ से चांस मत मिस करिएगा। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ मात्र इसका फीस है। तो आप क्या करिएगा, फॉर्म को अगर आप 50 प्लस हैं तो ज़रूर से ज़रूर भरिएगा, ठीक है। अगर इसी में आपके एज की बात कर लें तो एज आपका दिया हुआ है, आपका 18 से 45 साल तक दिया हुआ है, ठीक है। 18 से 45 साल तक आपका एज दिया हुआ है। अरे इस यूट्यूब चैनल पे आपका लेखपाल के सभी क्लासेस चलाए जा रहे हैं, चाहे हिंदी हो, हिंदी आपका ग्राम समाज की आपके पूरी की पूरी क्लास वहाँ पे है, playlist में पड़ा हुआ है। और वहाँ उससे संबंधित जो PRACTICE_SET हैं, 1000 से अधिक PRACTICE_SET भी आपके PRACTICE_SET के लिए प्रश्न कराए जा चुके हैं। तो वो जाकर के आप वहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। आपको अगर संपूर्ण विवरण चाहिए लेखपाल में के सिलेबस का, तो लेखपाल का सिलेबस का भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। तो आपको अगर लेखपाल इस बार बनना है तो आप इस चैनल से ज़रूर से ज़रूर जुड़िए और प्रैक्टिस करते रहिए। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर कर लें। ये चैनल आपके इस एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी हमारी वीडियो आए आप तक notification सबसे पहले पहुंचे और आप उसे समय से देख सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।